मुंबई के नाक पाड़ा स्थत्यक सिटी सेंटर मॉल में गुरुवार रात आग लग गई थी जिस पर अब तक काबूर नहीं पाया गया इस आग में दो दमकल कर्मी घायल हो गए हैं और पड़ोस की पचपन मंजिला इमारत से 3500 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है मुंबई के फायर ब्रिगेट ने स्तर पाँच की आग घोशित कर दी है आग पहले एक दुकान में लगी जो धीरे धीरे भटी चली गई आग गुरुवार देर रात लगी और उस वक्त में मॉल में 200 से 300 लोग मौजूद थे इन लोगों को मुंबई पुलिस और फायर ब्रिगेट के करमचारियों ने सुरक्षित बाहर निकाल लिया आग को रोखने के लिए मौके पर 24 फायर इंजिन, 16 जंबो टेंकर्स और 250 दमकलकर्मी मौजूद है आग को भुजाने में घायल कर्मी का नाम शम्राव, जलाल, बंजारा और रमेश प्रभाकर है दोनों घायल करमचारियों का इलाज जेजे अस्पताल में हो रहा है, दोनों की हालत स्थर बताई जाती है जाती है